माँ बेटी के स्पर्श की कहानी। अंकित के हाथ में टिफिन थमाकर उन्हें रवाना करने के बाद रेवती गुनगुनाती हुई घर के भीतर आई। साढ़े दस बजे थे सुबह के। अंकित कॉलेज से अब साढ़े चार बजे आएंगे और मिष्टी तीन बजे लौटेगी। स्कूल से साढ़े दस से तीन बजे तक का समय रेवती का अपना होता है और सप्ताह के पांचों दिन वह इस समय का भरपूर लाभ उठाती है। लिखना, पेंटिंग करना, अच्छी किताबें पढ़ना, घर को अपनी रुचि अनुसार संवारना, खुद को अप टू डेट रखना सभी कुछ इस समय में होता। आज भी वह नहाकर आई और ड्राइंग रूम में बैठकर चाय की चुस्कियां लेते हुए आज ही आई नई पत्रिका के पन्ने पलट रही थी कि मोबाइल की रिंग बजने लगी। देखा माँ का फोन था। उसे आश्चर्य हुआ कल ही तो वह माँ से मिलकर आई और उसने फोन उठाया। अंकित और मिष्टी के बारे में पूछने और घर के कामों के बारे में औपचारिक बातचीत करने के बाद माँ अचानक बोली, बेटा कल तुमने घर वापस लौटते हुए मुझे गले लगाया, बहुत अच्छा लगा। कलेजे को बड़ी ठंडक मिली। बहुत दिनों बाद अपनेपन और प्यार के एहसास से मन तृप्त हो गया।
कहते हुए माँ का गला भर आया। फोन पर उनकी आवाज़ भावुक हो गई। रेवती का जी भर आया। समझ नहीं आ रहा था क्या कहे। एक ही शहर में होने के कारण माँ के घर आना जाना लगा ही रहता, लेकिन रेवती के भैया भाभी दोनों भतीजे में व्यस्त हो जाती है। माँ के पास भी बैठती है, बातें भी करती है, लेकिन अपनी बढ़ती व्यस्तताओं और खुद को परिपक्व व बड़ी उम्र का समझने के कारण उसने कभी भावात्मक लगाव का प्रदर्शन नहीं किया था। जबकि माँ के लिए तो शायद वह आज भी वही छोटी सी बेटी है जो हर समय उनसे चिपकी रहती थी। माँ आज भी शायद उसी लगाव को खोजती होगी, तभी तो कल पता नहीं क्यों माँ को पलंग पर अंदर अकेले बैठा देख उसे जाने कैसा लगा। छोड़ कर आते हुए उनसे एकाकी उदास चेहरे पर छाई उदास सी फीकी मुस्कान ने भीतर तक कचोट लिया। और अनायास ही रेवती ने विदा लेते हुए आगे बढ़ माँ को गले लगा लिया था। माँ ने फोन कब का रख दिया था, लेकिन रेवती के मन में माँ के वही भावुक शब्द और आर्द्र स्वर गूंज रहा था। स्वर की आर्द्रता मन के भीतर कुछ पिघला रही थी। रेवती सोच रही थी, हर उम्र को स्नेह के आश्वासन की आवश्यकता होती है। स्पर्श से बढ़कर कोई नहीं दे सकता। स्पर्श की अपनी एक मौन भाषा होती है। बिना शब्दों के स्पर्श गहरी सांत्वना, अपनेपन का एहसास देता है। हर रिश्ते में स्पर्श का अपना महत्व होता है। हर रिश्ते में स्पर्श की भाषा भिन्न होती है।